दोस्तों, आपके सामने तीन सेंटेंसेस लिखी हुई हैं। पहला सेंटेंस है he is running. इस सेंटेंस में जो वर्ड रनिंग है वो एक मेन verb है। दूसरा सेंटेंस है ही लाइक्स रनिंग। इस सेंटेंस में जो वर्ड रनिंग है वो एक मेन verb नहीं है, बल्कि इसे हम gerund कहते हैं। और तीसरा सेंटेंस है I saw a running man. अब इस सेंटेंस में जो वर्ड रनिंग है वो ना तो एक मेन verb है और ना ही एक gerund है, बल्कि इसे हम participle कहेंगे और participle में भी ये present participle है। तो ऐसा क्यों है कि verb का एक ही फॉर्म कभी मेन verb कहला रहा है तो कभी gerund कहला रहा है तो कभी इसे हम participle कह रहे हैं? दोस्तों, एक्चुअल में ये non-finite verbs के एग्जाम्पल्स हैं जिनके तीन काइंड्स होते हैं, infinitives, gerund and participles. और आज की इस वीडियो में मैं इसी टॉपिक को बहुत ही गहराई से डिस्कस करने वाला हूं। तो gerund, infinitives एंड participles का कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर नहीं है तो इस video lecture को एकदम ध्यान से शुरू से एकदम अंत तक बिना स्किप किए पूरा जरूर देखिए और अपने सारे डाउट्स क्लियर कर लीजिए। दोस्तों, finite verbs and non finite verbs क्या होते हैं और इनके बीच क्या अंतर है, ये मैं आपको अपने पिछले video lecture में बता चुका हूँ। अगर आपने उस वीडियो को देखा है तो अच्छी बात है, और अगर नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। लिंक आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल जिन्होंने उस वीडियो को नहीं देखा है उनके लिए मैं यहाँ पर एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ ताकि आपको आगे की बातें आसानी से समझ में आए। देखिए, बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। वैसा verb जो अपने फॉर्म को सेंटेंस के सब्जेक्ट या टेंस के अनुसार चेंज कर लेता है उसे हम finite verb कहते हैं। और वैसा verb जिनके फॉर्म पर सेंटेंस के सब्जेक्ट या टेंस का कोई असर नहीं पड़ता उसे हम non-finite verb कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आपके सामने तीन सेंटेंसेज हैं। पहला सेंटेंस है I want to play football, मैं फुटबॉल खेलना चाहता हूँ। दूसरा सेंटेंस है he wants to play football, वह फुटबॉल खेलना चाहता है। इस सेंटेंस में हमने सब्जेक्ट I को ही में बदल दिया तो हमारा एक verb वांट भी अपने फॉर्म को चेंज करके वांट्स में बदल गया है, लेकिन दूसरा वाला verb टू प्ले वैसा का वैसा ही है। अब तीसरे सेंटेंस पे गौर कीजिए, he wanted to play football, उसने फुटबॉल खेलना चाहा। इस सेंटेंस में हमने टेंस को चेंज कर दिया है, प्रेजेंट टेंस को पास्ट टेंस में बदल दिया है, तो हमारा verb वांट्स अब वांटेड में बदल गया है, लेकिन दूसरा वाला verb टू प्ले अभी भी चेंज नहीं हुआ है। इसलिए ये जो verb वांट है जो अपने फॉर्म को सेंटेंस के सब्जेक्ट या टेंस के अनुसार चेंज कर ले रहा है उसे हम finite verb कहेंगे। और ये जो verb टू प्ले है जो अपने फॉर्म को सेंटेंस के सब्जेक्ट या टेंस के अनुसार चेंज नहीं कर रहा है उसे हम non-finite verb कहेंगे। एक और एग्जाम्पल देखिए, he is eating, they are eating, they were eating.
इन सेंटेंसेस में इज, आर, वर ये verb बी के डिफरेंट फॉर्म्स हैं और ये फाइनाइट वर्ब्स हैं क्योंकि इनका फॉर्म सेंटेंस के सब्जेक्ट या टेंस पर डिपेंड कर रहा है। लेकिन ईटिंग हमारा non-finite verb है क्योंकि इसका फॉर्म सेंटेंस के सब्जेक्ट या टेंस पर डिपेंड नहीं कर रहा है। दोस्तों, non-finite verbs तीन तरह के होते हैं, infinitives, gerund and participles. और इनको हम डबल पार्ट ऑफ स्पीच भी कहते हैं क्योंकि ये दिखते तो verb जैसे हैं लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में ये किसी अदर पार्ट ऑफ स्पीच का काम करते हैं। लाइक ये कभी नाउन का काम करते हैं तो कभी एडजेक्टिव का, तो कभी ये एडवर्ब का भी काम कर सकते हैं। ये बातें आपको आगे एग्जाम्पल्स के थ्रू समझ में आएंगी। आइए सबसे पहले हम infinitives को अच्छे से समझते हैं। The infinitive is the base form of a verb often preceded by to. दोस्तों, verb के बेस फॉर्म यानी कि मूल रूप को infinitive कहते हैं। इसमें verb के पहले ज़्यादातर टू लगा रहता है, कभी नहीं भी लगा रहता है। जब verb के आगे टू लगा रहता है तो उसे हम फुल infinitive कहते हैं और जब नहीं लगा रहता तब उसे हम बेयर infinitive कहते हैं। दोस्तों, infinitive दिखता तो verb जैसा है लेकिन ये किसी सेंटेंस में कभी नाउन का काम करता है तो कभी एडजेक्टिव का, तो कभी ये एडवर्ब का भी काम कर सकता है और ये सेंटेंस में सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट या कॉम्प्लीमेंट किसी भी जगह पर आ सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे हम कहते हैं ना कि राम एक अच्छा लड़का है, Ram is a good boy. यहाँ राम एक नाउन है जो कि सब्जेक्ट की जगह पर आया है। सब्जेक्ट वो होता है जो किसी सेंटेंस में किसी काम को कर रहा होता है या उस सेंटेंस में जिसकी बात हो रही होती है, और हमारा सब्जेक्ट एक नाउन या प्रोनाउन ही हो सकता है। दोस्तों, अगर आप सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट के बारे में नहीं जानते हैं तो आप मेरी पार्ट्स ऑफ ए सेंटेंस की वीडियो लेक्चर को देख सकते हैं। इसका भी लिंक आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल आप इस एग्जाम्पल पर ध्यान दीजिए कि जिस तरह से हम कहते हैं कि राम एक अच्छा लड़का है, उसी तरह से हम कह सकते हैं कि दौड़ना एक अच्छा व्यायाम है। यहाँ हम दौड़ने की बात कर रहे हैं तो दौड़ना शब्द हमारा सब्जेक्ट है और जैसा कि मैंने अभी बताया कि हमारा सब्जेक्ट एक नाउन या प्रोनाउन ही हो सकता है, इसीलिए दौड़ना शब्द यहाँ पर एक संज्ञा यानी कि नाउन की तरह काम कर रहा है। इसे हम इंग्लिश में इस तरह से लिख सकते हैं, to run is a good exercise. यहाँ पर टू रन को हम infinitive कहेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने verb की बेस फॉर्म को एक नाउन की तरह इस्तेमाल किया है सब्जेक्ट की जगह पर। उसी तरह जैसे हम कहते हैं ना कि I like chocolate और I like ice cream, मुझे चॉकलेट पसंद है या आइसक्रीम पसंद है, यहाँ चॉकलेट या आइसक्रीम एक नाउन है। उसी तरह हम कह सकते हैं I like to swim, मुझे तैरना पसंद है। यहाँ पर हमने तैरना शब्द को एक नाउन की तरह इस्तेमाल किया है, इसीलिए टू स्विम को यहाँ पर हम infinitive कहेंगे क्योंकि हमने verb की बेस फॉर्म को यहाँ पर एक नाउन की तरह इस्तेमाल किया है और ये यहाँ पर ऑब्जेक्ट की जगह पर आया है। उसी तरह अगर हमें कहना हो कि कार खरीदना मेरा सपना है, my dream is to purchase a car, यहाँ पर टू परचेज एक infinitive है क्योंकि ये verb की बेस फॉर्म है जिसका इस्तेमाल हमने एक नाउन के रूप में कॉम्प्लीमेंट की जगह पर किया है।
दोस्तों, अभी तक infinitives के जो भी एग्जाम्पल्स मैंने आपको बताए हैं उनमें infinitive एक नाउन का काम कर रहा है। इस तरह के infinitives को हम नाउन infinitive कहते हैं। इसके अलावे infinitive एक एडजेक्टिव की तरह या फिर एक एडवर्ब की तरह भी काम कर सकता है। जैसे अगर हमें कहना हो कि मेरे भाई ने मुझे खाने के लिए एक केक दिया, my brother gave me a cake to eat. यहाँ टू ईट एक infinitive है क्योंकि ये verb की बेस फॉर्म है जिसका इस्तेमाल हमने एक एडजेक्टिव की तरह नाउन केक को क्वालिफाई या डिस्क्राइब करने के लिए किया है। अब एक दूसरा एग्जाम्पल देखिए, Mister Verma came to teach me English. यहाँ टू टीच एक infinitive है क्योंकि ये यहाँ verb केम को डिस्क्राइब करने के लिए एक एडवर्ब का काम कर रहा है। दोस्तों, कभी-कभी infinitives बिना टू के भी आ सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया कि इस तरह के infinitives को हम बेयर infinitives कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर Mister Bean makes us laugh, Mister Bean हम लोगों को हंसाते हैं। यहाँ लाफ एक बेयर infinitive है। लेट हिम गो होम, उसे घर जाने दो। यहाँ गो एक बेयर infinitive है। She need not stay here, उसे यहाँ नहीं रुकना चाहिए। यहाँ स्टे एक बेयर infinitive है। तो ये था हमारा infinitive का कॉन्सेप्ट। चलिए अब हम gerund को समझते हैं। जिस तरह अभी हमने देखा कि जब हम verb की बेस फॉर्म का यूज़ नाउन की तरह या एक एडजेक्टिव की तरह या फिर एक एडवर्ब की तरह करते हैं तो उसे हम infinitive कहते हैं। उसी तरह जब हम verb की आईएनजी फॉर्म का यूज़ एक नाउन की तरह करते हैं तो उसे हम gerund कहते हैं। When the ING form of a verb is used as a noun it is called a gerund. ध्यान रहे कि gerund में हमेशा आईएनजी लगा होता है और इसकी सिर्फ एक ही कंडीशन है कि verb की ये आईएनजी फॉर्म gerund तभी कहलाएगी जब ये एक नाउन का काम करे, एडजेक्टिव या एडवर्ब का नहीं। इसीलिए gerund को हम वर्बल नाउन भी कहते हैं। इसे भी किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट की जगह, ऑब्जेक्ट की जगह या कॉम्प्लीमेंट की जगह पर यूज़ किया जा सकता है, लेकिन आपको ये बात हमेशा ध्यान रखनी है कि इन सारे जगहों पर जब ये एक नाउन का काम करेगा तभी इसे हम gerund कहेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मुझे कहना हो कि पढ़ाना मेरा शौक है, टीचिंग इज़ माई हॉबी, यहाँ टीचिंग एक gerund है क्योंकि हमने verb की आईएनजी फॉर्म का यूज़ एक नाउन की तरह किया है, ये यहाँ पर सब्जेक्ट की जगह पर आया है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, मुझे तैरना पसंद है, I like swimming. यहाँ भी स्विमिंग एक gerund है क्योंकि यहाँ भी हमने verb की आईएनजी फॉर्म का यूज़ एक नाउन की तरह किया है और ये यहाँ पर ऑब्जेक्ट की जगह पर आया है। मेरा पसंदीदा शौक गाना है, my favourite hobby is singing. यहाँ सिंगिंग एक gerund है और ये कॉम्प्लीमेंट की जगह पर आया है। दोस्तों, यहाँ पर आप एक बात नोट कीजिए कि जब verb प्लस आईएनजी का प्रयोग एक verb की तरह हो तब उसे हम gerund नहीं कहेंगे।
जैसे I am teaching या he is singing. In sentences में टीचिंग और सिंगिंग को हम gerund नहीं कह सकते क्योंकि ये यहाँ पर नाउन्स की तरह काम नहीं कर रहे हैं, बल्कि नॉर्मल वर्ब्स की तरह काम कर रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि अभी आपने देखा कि gerund वाक्यों में verb प्लस नाउन यानी कि वर्बल नाउन की तरह काम करता है, इसी प्रकार नाउन infinitive भी तो वाक्यों में verb प्लस नाउन का काम करता है। इसीलिए बहुत से वाक्यों में gerund या नाउन infinitive किसी का भी प्रयोग किया जा सकता है। हालांकि हर वाक्य के साथ ऐसा संभव नहीं है, लेकिन अधिकतर वाक्यों के साथ ऐसा किया जा सकता है। जैसे to walk is a good exercise को हम walking is a good exercise भी लिख सकते हैं। I like playing chess को हम I like to play chess भी कह सकते हैं। चलिए infinitives एंड gerund की बात तो हो गई, अब हम participles की बात करते हैं। जब हम verb की आईएनजी फॉर्म या फिर verb की थर्ड फॉर्म का प्रयोग क्रमशः कंटिन्यूअस टेंसेस बनाने के लिए या परफेक्ट टेंसेस बनाने के लिए करते हैं, या फिर अगर हम इनका यूज़ एक एडजेक्टिव की तरह करते हैं, तब हम इसे participle कहते हैं। जब हम verb प्लस आईएनजी का यूज़ कंटिन्यूअस टेंसेस बनाने के लिए या एक एडजेक्टिव के रूप में करते हैं, तब यह present participle कहलाता है। और जब हम verb की थर्ड फॉर्म का यूज़ परफेक्ट टेंसेस बनाने के लिए या एक एडजेक्टिव के रूप में करते हैं, तब यह past participle कहलाता है। इसके अलावा एक और participle होता है जिसे हम perfect participle कहते हैं। इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले हम present participle को समझते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जब हम verb की आईएनजी फॉर्म का यूज़ कंटिन्यूअस टेंसेस बनाने के लिए या फिर एक एडजेक्टिव की तरह करते हैं, तो इस तरह के participle को हम present participle कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर he is sleeping, इस सेंटेंस में स्लीपिंग वर्ड present participle है क्योंकि यहाँ हमने verb की आईएनजी फॉर्म का यूज़ कंटिन्यूअस टेंस बनाने के लिए किया है। हमारा सेंटेंस यहाँ पर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में है। We were playing football, हम लोग फुटबॉल खेल रहे थे। ये सेंटेंस पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है, लेकिन प्लेइंग वर्ड को आप past participle कहने की भूल मत कीजिएगा क्योंकि past participle तो verb की थर्ड फॉर्म होती है। आपको ये बात हमेशा ध्यान रखनी है कि verb की आईएनजी फॉर्म किसी भी तरह का कंटिन्यूअस टेंस बनाए, इसे हम present participle ही कहेंगे। चाहे प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस बनाए, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस बनाए या फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस बनाए, कंडीशन सिर्फ कंटिन्यूअस टेंसेस बनाने की है। चलिए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। बार्किंग डॉग्स सेल्डम बाइट, भौंकने वाले कुत्ते शायद ही कभी काटते हैं। यहाँ बार्किंग वर्ड कंटिन्यूअस टेंस बनाने के लिए तो यूज़ नहीं किया जा रहा, लेकिन ये यहाँ एक एडजेक्टिव के रूप में जरूर काम कर रहा है। ये नाउन डॉग्स को डिस्क्राइब कर रहा है, इसीलिए इसे हम present participle कहेंगे। उसी तरह he jumped from a running train, वह चलती हुई ट्रेन से कूद गया। यहाँ रनिंग वर्ड को हम present participle कहेंगे क्योंकि यहाँ भी हमने verb की आईएनजी फॉर्म का यूज़ एक एडजेक्टिव की तरह किया है, नाउन ट्रेन को डिस्क्राइब करने के लिए। भले ही हमारा सेंटेंस पास्ट टेंस में है, लेकिन रनिंग यहाँ पर present participle ही कहलाएगा।
दोस्तों, अब मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात को डिस्कस करना चाहूँगा। बहुत से स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न रहती है कि present participle और gerund दोनों एक ही जैसे दिखते हैं, दोनों में verb के साथ आईएनजी लगी होती है, तो कैसे पहचानेंगे कि कौन सा gerund है और कौन सा present participle. तो दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक ध्यान से देखा और समझा होगा तो आपने गौर किया होगा कि अगर verb प्लस आईएनजी का प्रयोग एक नाउन के रूप में हुआ है तो वो gerund कहलाएगा, और अगर एक एडजेक्टिव के रूप में या कॉन्टिन्यूस टेंस बनाने में हुआ है तो वो present participle कहलाएगा। यानी कि gerund is equal to verbal noun and present participle is equal to verbal adjective और used to form continuous tenses. Example के तौर पर running is a good exercise, he likes running. इन दोनों सेंटेंसेस में रनिंग एक gerund है क्योंकि ये यहाँ एक नाउन का काम कर रहा है, लेकिन he is running, यहाँ रनिंग एक present participle है क्योंकि ये यहाँ कॉन्टिन्यूस टेंस बनाने में यूज़ किया जा रहा है। I saw a running man, यहाँ भी रनिंग एक present participle है क्योंकि ये यहाँ एक एडजेक्टिव के रूप में यूज़ किया जा रहा है नाउन मैन को डिस्क्राइब करने के लिए। चलिए present participle की बात हो गई, अब हम बढ़ते हैं सेकेंड टाइप ऑफ participle की ओर जो है past participle. जैसा कि मैंने इसके भी बारे में कुछ देर पहले बताया था कि जब हम verb की थर्ड फॉर्म का यूज़ परफेक्ट टेंसेस बनाने के लिए या फिर एक एडजेक्टिव की तरह करते हैं तो इस तरह के participle को हम past participle कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर Lata has gone to school, Lata school जा चुकी है। यहाँ गॉन वर्ड past participle है क्योंकि यहाँ हमने verb की थर्ड फॉर्म का यूज़ परफेक्ट टेंस बनाने के लिए किया है। यहाँ हमारा सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। उसी तरह I had finished my work, मैं अपना काम ख़त्म कर चुका था। यहाँ भी फिनिश्ड वर्ड एक past participle है क्योंकि ये परफेक्ट टेंस बनाने के लिए यूज़ किया जा रहा है। यहाँ हमारा सेंटेंस पास्ट परफेक्ट टेंस में है। अगला एग्जाम्पल देखते हैं, फ्राइड राइस टेस्ट डिलीशियस, भुने हुए चावल स्वादिष्ट लगते हैं। यहाँ फ्राइड वर्ड परफेक्ट टेंस बनाने के लिए तो यूज़ नहीं किया जा रहा, लेकिन ये यहाँ नाउन राइस को डिस्क्राइब करने के लिए एक एडजेक्टिव के रूप में ज़रूर इस्तेमाल किया जा रहा है, इसीलिए फ्राइड वर्ड यहाँ पर एक past participle है। उसी तरह this is a broken coconut, यह एक टूटा हुआ नारियल है। यहाँ भी ब्रोकन वर्ड को हम past participle कहेंगे क्योंकि यहाँ भी हमने verb की थर्ड फॉर्म का यूज़ एक एडजेक्टिव की तरह किया है नाउन कोकोनट को डिस्क्राइब करने के लिए। दोस्तों, अभी तक के डिस्कशन से ये बात क्लियर हो जाती है कि participle verb का वह रूप है जो प्रोग्रेसिव या परफेक्ट टेंस बनाने में मदद करता है तथा विभिन्न वाक्यों में एडजेक्टिव के भी रूप में प्रयुक्त होता है।
दोस्तों, present participle और past participle के अलावे एक और तरह का participle होता है जिसे हम perfect participle कहते हैं। इसकी फॉर्म होती है हैविंग प्लस वी थ्री, यानी कि हैविंग प्लस past participle. जब एक ही सब्जेक्ट एक काम पूरा करने के तुरंत बाद दूसरा काम करे, तब पहले होने वाले काम में जो verb कंप्लीटेड एक्शन को इंडिकेट करता है उसे हम perfect participle कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मुझे कहना हो कि अपना होमवर्क पूरा करने के बाद मैं स्कूल गया, तो इसे हम इंग्लिश में कह सकते हैं having completed my homework I went to school. यहाँ हैविंग कंप्लीटेड perfect participle कहलाएगा। उसी तरह एक और एग्जाम्पल देखिए, फूल तोड़ने के बाद वह मंदिर में घुसी, having plucked the flowers she entered the temple. यहाँ हैविंग प्लग्ड perfect participle कहलाएगा। दोस्तों, इन टॉपिक्स के एडवांस्ड पोर्शन को कवर करने के लिए फ्यूचर में मैं इन पर डेडिकेटेड वीडियो लेक्चर्स डेवलप करूंगा। फिलहाल मुझे लगता है कि अभी तक के लिए इतना काफ़ी है और आप infinitives, gerund and participles के बारे में काफ़ी कुछ जान गए होंगे। अगर आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स नहीं समझ में आए हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को एक दो बार फिर से देखें, धीरे-धीरे आपको सारी बातें समझ में आने लगेंगी। और अगर आपके मन में कोई डाउट या कन्फ्यूज़न हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मेरा आज का काम हुआ ख़त्म और अब शुरू होता है आपका काम। ये वीडियो लेक्चर आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके हर एक स्टूडेंट्स तक पहुंचाने की जिम्मेदारी आपकी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आने वाले वीडियो लेक्चर्स के नोटिफिकेशंस पाने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस को जरूर ऑन कर लें। तो guys, see you in the next video lecture. तब तक के लिए गुड बाय।